जानबूझ के यहाँ के लोगों को परेशान कर रहा है, जानबूझ के साहब। ये बार बार आज तक दो साल डेढ़ साल हुआ ना, कभी भी समय से पेमेंट नहीं दिया है, कभी भी नहीं दिया है। ये तीसरी मर्तबा आज हम ये सब कर रहे हैं।
जमीन दे कर उसके बाद खट रहे हैं, उसके बाद ये हालत किए हुए हैं।
कंपनी अगर सही रहता, मैनेजर सही रहता, तो इन लोगों के साथ न्याय होता, इन लोगों को जो भत्ता है वो भत्ता मिलता। नमस्कार, मैं हूं विक्रांत और आप देख रहे हैं Swaraj Bharat Live. मैं अभी mokama प्रखंड के बादपुर में मौजूद हूं, जहां afcons कंपनी के द्वारा रेलवे ब्रिज का कार्य किया जा रहा है। आपको बता दें कि आप हमारे सामने जो देख रहे हैं ये मजदूर भाई, ये मजदूर भाई स्थानीय हैं, यहाँ के लोकल हैं और दिन रात एक करके कंपनी के लिए काम करते हैं। और इन मजदूरों का लगभग छः महीने से वेतन जो है रोक दिया गया है, वेतन नहीं दिया जा रहा है, जबकि चार सौ सैंतालीस रुपया का रेट है, जबकि कंपनी इन्हें मात्र तीन सौ पच्चीस रुपये का रेट देती है। यानी अगर महीना का माने तो मात्र दस से बारह हज़ार रुपये, और वो पैसे भी कंपनी ने रोक लगा दिया। छः महीने से इन्हें कोई पैसा नहीं मिला। और देखिए इनसे हम बात करते हैं, ये हमारे साथ हैं भाई साहब, खड़ी होइएगा। ये मजदूर हैं, ये जब अपनी पत्नी को, इनका पत्नी का इलाज चल रहा है, यह पेपर देखिएगा, इनके पत्नी का इलाज चल रहा है और इलाज के दौरान जब ये पैसा मांगने गए हैं तो इन्हें जो है चोरी का इल्ज़ाम लगाकर कंपनी बाहर निकाल दिया। और साथ ही जितने भी मजदूर देख रहे हैं सभी मजदूर जो है स्थानीय हैं, इन्हें कोई वेतन नहीं दिया जा रहा है और ये साल में दूसरी बार जो है इस तरह का धरना प्रदर्शन कर चुके हैं। क्या कुछ परेशानी है पूरा बताइए।
परेशानी यही है कि हम माने पत्नी को इलाज बढ़िया से करा नहीं रहे हैं पैसा के चलते छः महीना से।
तो क्या हुआ जब इसके बारे में जब बात करने गए थे तो क्या
वो बोला कि अभी पैसा का कोई अथी नहीं समस्या है, यहाँ पैसा मिलेगा नहीं अभी।
अभी पैसा नहीं मिलेगा?
अभी नहीं मिलेगा।
क्यों? तो ये मेडिक मेडिकल पेपर दिखाए थे
क्योंकि मेडिकल हम हाँ टोटल को दिखा दिए हम अंदर में जाकर।
तब काहे नहीं दिया?
हाँ, बोला कि अभी पैसा ही नहीं है, अब ठेकेदार से बोलो जाके।
तो ठेकेदार साहब से बात किए थे,
हाँ हाँ ठेकेदार से हम बोले तो कहा कि हमको देवे नहीं कर रहा तो हम आपको कहाँ से देंगे।
मतलब ठेकेदार को भी पैसा नहीं मिल रहा।
टाइम नहीं मिला।
तो यहाँ जब इधर आइए, क्या कुछ परेशानी है पूरा बताइए।
परेशानी यही है, हम लोग इससे पहले भी जनवरी में हम लोग पैसे के चलते छः महीना रुक गया था, तो हमको आश्वासन दिया गया कि आपको बीस का बीस आपको पेमेंट मिलेगा, लेकिन बीस का बीस पेमेंट नहीं मिला। जो पिछला बकाया था उसको दो महीना, ढाई महीना, तीन महीना कर ले जाके उसको थोड़ा थोड़ा करके पूरा किया गया। फिर वही स्थिति अभी बन गया है, छठा महीना पाँचवा महीना चल रहा है, किसी को वेतन नहीं और वेतन मांगने पे कहा जाता है कि ज़्यादा बोलेगा तो बाहर कर देंगे।
इससे पहले कब धरना प्रदर्शन किए आप?
इससे पहले जनवरी में किए थे जी।
जनवरी में किए थे।
इससे पहले जनवरी में किए थे।
तो उस समय क्या हुआ था?
उस समय पीएम साहब बोले थे कि आपको जो है समय पे पैसा मिल जाएगा, आप लोग धरना तोड़ दीजिए। हमने ठीक है धरना तोड़ दें, हम लोग को समय पे पैसा मिल जाएगा, वो क्या दिक्कत है, उचित समय पे पैसा मिला था, तीन महीना में करके मिला था, थोड़ा थोड़ा करके, पूरा नहीं मिला,
तो मिला था पैसा? तीन महीना में, मतलब तीन महीना में मतलब थोड़ा थोड़ा करके पैसा मिल गया था।
थोड़ा थोड़ा के मिला, पूरा पैसा मिला था। और फिर उसके बाद जो है वही स्थिति अभी बना हुआ है, पाँचवा महीना छठा महीना चल रहा है, पैसा मांगने पे दिया नहीं जाता है। तीन महीना जो है लगातार, कभी दो दिन, कभी चार दिन, कभी दो दिन, चार दिन, ऐसे करके डेली टाइम लिया जा रहा है। और आज ही जो होके हम लोग परेशान होके, घर में बीमार आदमी है, इलाज नहीं करा पा रहे हैं, पंद्रह बीस दिन से मवेशी पाले हुए हैं, किसी तरह गुजारा थोड़ा बहुत करते हैं, वो भी बीस दिन से इलाज के कारण अभी मरने के कगार पे पड़ा हुआ है। इसलिए आजिज़ होके हम लोग जो है कल आके जाके बोलने गए तो बोलते नहीं अभी नहीं, पीएम साहब आएंगे तो अब बात करेंगे। फिर हम लोग आके यहाँ बंद कर दिए। बंद करने के बाद कल आए पीएम साहब, बोले दो दिन का टाइम, दो दिन में कर देंगे। फिर आज बोल रहे हैं एक सप्ताह का टाइम। अब कब क्या बोलते हैं उनका कोई गारंटी नहीं है। और एक सप्ताह के चलते अगर हम लोग हड़ताल तोड़ भी देंगे, फिर वही धंधा अपनाएंगे, फिर वही बात बोलेंगे और लोगों को जो ज़्यादा बोलते हैं, जो ज़्यादा अपना मांग उठाते हैं, उनको यहाँ से भगा दिया जाता है।
इनके बारे में क्या, ये जो चोरी का इल्ज़ाम इन पर लगाया गया है,
इनको सही में चोरी के इल्ज़ाम लगा दिया गया। बहुत पुराने स्टाफ हैं, दो ढाई तीन साल से स्टाफ हैं, ये बहुत ईमानदार स्टाफ हैं और उनको जो है बुजुर्ग आदमी है, इनको पैसा नहीं मिला, पत्नी बीमार पड़ा हुआ है, ऑपरेशन लिखा लिख दिया है डॉक्टर, लेकिन पैसा के कारण ये ऑपरेशन नहीं करा रहे हैं।
आप सब आप यह बात सुनकर या अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस कंपनी में ये अपना दिन रात खून पसीना बहाते हैं, उस कंपनी में जो है छः महीने से इन्हें वेतन नहीं दिया। और आपको बता दें, जब ये हालात, ये कागज़ जो हम हमारे पास देख रहे हैं, इनकी पत्नी जो है, इनकी पत्नी का ऑपरेशन होना है, इस मजबूरी के समय भी, भी कंपनी इनके साथ खड़ा नहीं हो रहा है, बल्कि पैसे की मांग इन्होंने किया, अपनी खुद की मेहनत मेहनताना मांग किया तो कंपनी ने इन पर चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया। क्या नाम हुआ आपका?
विजय कुमार,
विजय कुमार। ये विजय कुमार जी कहाँ के रहने वाले आप?
मनाची इंग्लिश का रहने वाले।
तो क्या लगता है, उम्मीद है, भरोसा है कंपनी पर आपको?
भरोसा तो अभी तक तो नहीं है।
नहीं है। चलिए पकड़िए आपका। और क्या परेशानी है?
परेशानी यही है कि प, प, रोज़ महीने महीने कहता है कि पाँच दिन में देंगे, दस दिन में देंगे, पंद्रह दिन में देंगे, इसी करते करते छः महीना बीत गया है। घर का हाल बताएं, बहुत बुरा हाल हो, हो रहा है। घर में दुकान में जाते हैं राशन लाने के लिए तो वो भी बोल रहा है कि से पैसा नहीं दे रहा, दो तीन महीना हो गया है, से कब देगा पैसा, हरदम हम कितना हम उधार आपको देंगे। हम स्कूल में बच्चा पढ़ाते हैं, उसका भी दस हज़ार रुपया तनख्वाह हो गया है, वो भी बोल रहा है कि आपका बच्चा का हटा देंगे, पैसा नहीं दे रहा है, कितना हम बर्दाश्त कर, कर, कर पाएंगे हम।
यही हालत है कंपनी का।
और मतलब बाहरी मजदूर भी यहाँ काम कर रहे
नहीं, कुल लोकले हैं कुल।
अभी आप लोग लोकल हैं, बाहरी मजदूर भी काम कर रहे हैं।
हाँ, बाहरी भी करता है।
हाँ, झारखंड से सौ लेबर मंगाए हैं, उनको सोलह हज़ार रुपया पेमेंट पर मंथ हो जाता है।
मतलब झारखंड से जो मजदूर आए उन्हें सोलह हजार रुपया महीना मिलता है, और जो mokama के जो स्थानीय हैं जिनका जमीन इस प्लॉट में गया है उन्हें मात्र दस से बारह हजार में टरका दिया जाता है, वो भी महीनों महीनों तक इन्हें वेतन नहीं दिया जाता है।
यही झारखंड जी जी हाँ हाँ स्थानीय है। हाँ दस हज़ार जानबूझ के यहाँ के लोगों को परेशान कर रहा है, जानबूझ के साहब। ये बार बार आज तक दो साल डेढ़ साल हुआ ना, कभी भी समय से पेमेंट नहीं दिया है, कभी भी नहीं दिया है। ये तीसरी मर्तबा आज हम ये सब कर रहे हैं। और हाँ, लोगों को मंगाते हैं, उनको साढ़े सोलह हज़ार पेमेंट दिया जा रहा है, लेकिन हम लोगों को मतलब छः छः महीना सात सात महीना पर एक महीना को देता है।
तीस, तीसरा बार मतलब
हम लोग को जानबूझ के ये सब समस्या मतलब जानबूझ के अब क्या मतलब है तो अब हम क्या बताएं, मतलब ये समझिए।
क्यों क्यों करता है जानबूझकर ऐसे? करीब कितने मजदूर होंगे जिनका वेतन रुका होगा?
एक सौ एक सौ
कम से साठ सत्तर मजदूर यहाँ स्थानीय लेबर साठ सत्तर गो।
सौ लेबर है, सौ लेबर है, एक सौ लेबर अभी तक यहाँ पर है सर,
कितने? एक सौ लेबर है जिनका जो है वेतन रोका हुआ है छः महीने से।
छः महीने से। हटाने की धमकी आती है।
लोकल जितना लेबर है सबका वेतन रुका हुआ है। लोकल का रुका हुआ है वेतन, बाहरी का रुका हुआ वेतन नहीं है। लो, लोकल में है लेबर।
मतलब जितने वेतन रुका हुआ है सिर्फ लोकल मजदूरों का रुका हुआ है।
हाँ, दस बारह किलोमीटर के अंदर में जितने लोकल लेबर हम लोग हैं, सिमरिया है, जितने हैं कुल भूखे खाली खट रहे हैं छः महीना।
जमीन दे के अपना जमीन भी कुछ दे के ये हालत
और बाप दादा का जमीन भी है हम लोगों का यहाँ, उसके बाद भी निनान है कि लोकल यहाँ से सिलेंडर हो जाए भागे। सीधे कहता है पीयूष कुमार, बादपुर का रहने।
क्या नाम, क्या नाम है आपका? कहाँ के रहने वाले आप?
परेशानी यही है सर, ये मतलब कि दो साल से ये परेशानी चल रहा है।
हम्म।
जब से कंपनी आई है, शुरू स्टार्टिंग में तो ठीक था, लेकिन स्टार्टिंग के बाद ये परेशानी हो गया है कि पेमेंट सबका आता है, ऑफिस में जितने भी हैं स्टाफ हैं, क्योंकि वो भी तो एक वर्कर है, हम भी एक वर्कर हैं, लेकिन हम लोग म-, मतलब कि लो क्वालिटी में हम लोग को जोड़ा जाता है और ना ही हम लोग को पेमेंट मिल रहा है। ये मतलब कि हम लोग अपने हक के लिए हमेशा यही सब करते हैं। हम लोग लोकलिटी के वजह से, यही सब करने की वजह से बदनाम हो जाते हैं। हम लोग मजदूरी करना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, हम लोग कमाना खाना चाहते हैं कि किसी से हम लोग बहसबाजी या किसी से लफड़ा कोई वो सब हम नहीं रखना चाहते हैं। बस यही है कि हमें हमारा मजदूरी का पैसा हमें दे दिया जाए।
प्रोजेक्ट मैनेजर से बात हुआ है आज?
सब कुछ बात होता है साहब।
तो क्या बोले वो?
पिछले साल का वीडियो तलक भी है, पिछले साल थाना प्रभारी भी आए थे, दो बार आ चुके हैं।
हम्म।
पहले बार तो हमारे प्रोजेक्ट मैनेजर तो मुकर भी चुके थे एक बार कि हम लो-, आप लोग को आश्वासन देते हैं थर्ड पार्टी में रखेंगे, आपसे ऐसा नहीं होगा।
हम्म।
तो हर बार मतलब कि आश्वासन खाली दिया जाता है।
हम्म।
आश्वासन का मतलब क्या होता है? ठीक है, हम लोग, मेरा नाम गणेश कुमार पांडे हुआ, मैं मालपुर का ही रहने वाला हूँ।
क्या नाम हुआ आपका?
मैं यहीं इसी afcons कंपनी में ड्यूटी करता हूँ, लेकिन यही है।
प्रोजेक्ट मैनेजर मैनेजर है अभी
हाँ, प्रोजेक्ट मैनेजर साहब हैं।
अंदर, प्रोजेक्ट मैनेजर भी हैं। आखिर इन लोगों का वेतन क्यों नहीं दिया जा रहा है, उनसे भी जाकर हम अंदर बात करेंगे और पूछेंगे आखिर लोकल जो स्थानीय मजदूर है उनके साथ इतना बड़ा नाइंसाफ़ी वो क्यों कर रहे हैं। हम मजदूरों के साथ अंदर जा रहे हैं और प्रोजेक्ट मैनेजर से बात करेंगे कि आखिर इन मजदूरों का जो है वेतन क्यों रोका गया है। आप यहाँ देखें, ये मजदूर लोग दिखा रहे हैं कि यहाँ सूचना पट में कि जो है क्या इन लोगों का रेट होना चाहिए। तो देख रहे हैं कुशल चार सौ तैंतालीस रुपये का जो है इन्हें भत्ता देना है प्रतिदिन के हिसाब से, और मात्र आठ घंटे जॉब करना है। तो कितना देर मतलब खर्चे तीन सौ पच्चीस रुपया दिया जाता है।
तीन सौ पच्चीस रुपया।
और कितना देर समय देते हैं?
जी। आठ आठ घंटा।
आठ घंटा करते हैं।
हाँ।
तो आठ घंटा समय लिया जाता है, लेकिन लेकिन यही चार सौ तैंतालीस रुपया के बजाय मात्र तीन सौ पच्चीस रुपया दिया जाता है। आखिर ऐसा क्यों किया जाता है, ये भी हम बात करेंगे। आप देख रहे हैं कि प्रत्येक महीने की सात तारीख को इन्हें वेतन दिया जाएगा, लेकिन कोई वेतन नहीं गया। अदत्त मजदूरी के भुगतान की तारीख प्रत्येक महीने की दस तारीख है, जबकि मजदूरी भुगतान की तिथि सात तारीख है। तो चलिए हम चलते हैं प्रोजेक्ट मैनेजर के पास, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है इन मजदूरों के साथ, क्यों नाइंसाफ़ी किया जा रहा है, उनसे हम बात करते हैं। तो आपने देखा कि हमने मजदूरों की बात सुनकर प्रोजेक्ट मैनेजर से मिलने आया, जबकि यहाँ जो कर्मी जितने भी हैं ये मिलने नहीं दे रहे हैं। इनका कहना है कि प्रोजेक्ट मैनेजर मिलना नहीं चाह रहा है। इससे साफ पता चलता है कि मजदूरों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। ये लोग कंपनी जो है चोर है, और यही रीज़न है कि कंपनी के मैनेजर मिलना नहीं चाहता है। कंपनी अगर सही रहता, मैनेजर सही रहता, तो इन लोगों के साथ न्याय होता, इन लोगों को जो भत्ता है वो भत्ता मिलता, मजदूरी मिलता। लेकिन कंपनी के जो ये कर्मी देखिए, ये जो कर्मी आप लोग देख रहे हैं सब के सब चोर है। अगर चोर नहीं होते तो मैनेजर से मिलने देते। मैनेजर मिलना नहीं चाह रहा है, इससे साफ पता चलता है कि कंपनी चोर है और सैकड़ों जो mokama के मजदूर है, उन मजदूरों का जो है पैसा ये लोग खा जाते हैं। आपको दिखाया, मैंने चार्ट दिखाया, जबकि चार सौ तैंतालीस रुपया मिलता है, उसके बावजूद ये मजदूर को मात्र तीन सौ पच्चीस रुपया मिलता है। इसका हिसाब कौन देगा? आखिर mokama में लोग आकर mokama का जन, mokama की जनता का पैसा खाते हैं, लेकिन mokama के लोग भूखे मरते हैं। mokama के लोगों को एक रुपया हेल्थ के नाम पे भी नहीं दिया जाता है। ये लोग भूखे प्यासे हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, जो शख्स जो बीच में बैठे हुए हैं ये मेडिकल का पुर्जा लिए हुए हैं। ऑपरेशन होना है इनकी पत्नी का, ऑपरेशन के लिए जब पैसा मांगने गए तो प्रोजेक्ट मैनेजर ने इन्हें चोर बना दिया।
ये हालात है mokama का। mokama का कोई देखने वाला नहीं है, चाहे mokama का विधायक हो, चाहे mokama का सांसद हो, कोई देखने वाला नहीं है। नहीं mokama में स्वास्थ्य व्यवस्था ठीक रहा है, न कभी रोजगार रहा है। एक पर एक करके रोजगार बंद होते गया। जो भी रोजगार mokama में है, सिर्फ बाहरी लोगों को रोजगार देने का काम किया। जो स्थानीय लोग खट रहे हैं, जो दिन रात खून पसीना बहा रहे हैं, उन्हें आठ हज़ार दस हज़ार रुपया भत्ता दिया जाता है। उसके बावजूद इनका जो भत्ता जो है महीनों महीनों तक नहीं दिया जाता है। तीन साल में तीन बार धरना पर बैठने को ये लोग बेबस हो गए हैं, क्योंकि इनका छः छः महीना भत्ता नहीं दिया जाता है। आखिर इसका जवाब कौन देगा? तो आप आपको मैं पूरी तरह से दिखाया कि ये लोग किस तरह से प्रोजेक्ट मैनेजर से मिलने नहीं दिए, क्योंकि इससे इसी से पता चलता है कि कंपनी के साथ साथ मैनेजर भी चोर है। तो इसी तरह इस मजदूरों के साथ हम खड़े हैं, हमारा चैनल खड़ा है और जब तक इनको भत्ता नहीं मिलेगा इनके साथ चैनल खड़ा रहेगा। आप देखते रहें Swaraj Bharat Live. धन्यवाद।